इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि जो WazirX एक्सचेंज है सिंपली उससे आप किस तरीके से ट्रेडिंग कर सकते हैं। आईएनआर में मैं आपको बताने वाला हूँ, यूएसडी में बताने वाला हूँ, डॉलर में और बिटकॉइन में। सेम आपको सिस्टम रहेगा, बहुत ईजी वीडियो होने वाला है और मैं आपको मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू बताने वाला हूँ। तो गाइस आपको सबसे पहले क्या करना है, अगर एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं कर रखा तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिए, अपना आईडी पासवर्ड डाल के आप लॉगिन कर लीजिएगा। चलिए आप जैसे ही एप्लीकेशन ओपन करेंगे तो नीचे चार ऑप्शन आएंगे आपको। आपको मार्केट वाला गाइस जो ऑप्शन है वो सेलेक्ट करना है, ठीक है। लेकिन उससे पहले आप अपनी होल्डिंग्स को देख ले, फंड पे क्लिक करें। फंड पे क्लिक करने के बाद आप अपनी होल्डिंग्स को देखें गाइस कि आपकी जो होल्डिंग है वो कितनी है। अब जैसे मेरे पास होल्डिंग है वो आप देख सकते हैं कि जो ट्रॉन कॉइन है गाइस उसमें है दो दो सौ छियालीस ट्रॉन कॉइन मेरे पास अवेलेबल है और मेरे पास ट्रॉन के अलावा कोई भी कॉइन नहीं है गाइस, ना मेरे पास आईएनआर है, आईएनआर भी जीरो है। तो मैं वापस मार्केट पे क्लिक करूँगा। अब गाइस देखिए सेम प्रोसेस रहेगा। सपोज that आपको ऊपर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जो पी टू पी है वो मिल जाएगा, आईएनआर का मैं आपको तीनों बताने वाला हूँ, आईएनआर का बताने वाला हूँ, डॉलर में बताने वाला हूँ और बिटकॉइन में, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पे देखेंगे सबसे ऊपर आपको मिल जाता है B T C slash I N R, उसके बाद जो प्राइस है लाइव वो दिख जाता है, वॉल्यूम दिख जाता है, हाई दिख जाता है, लो दिख जाता है, सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है। नीचे भी आपको बहुत सारे ऑप्शन सिंपली यहाँ पे मिल जाते हैं। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको बाई सेल पे क्लिक करना है, जो ये लोगो भी आप देख रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए जो प्राइस है वो आपको यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, कि प्राइस प्रेजेंट में क्या चल रहा है और आप कितना बिटकॉइन बाय करना चाहते हैं वो आप यहाँ डालेंगे अमाउंट में। आप अपने हिसाब से जो प्राइस है इसको कस्टमाइज भी कर सकते हैं, जितना आप ऐसे डालना चाहे वो डाल सकते हो अपने हिसाब से, ये चीज़ का आप ध्यान रखें। अब सबसे पहले तो आपको अपने हिसाब से यहाँ पे देखिए प्राइस डालना है। सपोज that कि मैं जो लोएस्ट प्राइस है वो मैंने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है। ऑटो कितना बाय करना चाहता हूँ, सपोज that zero point zero zero one, ठीक है। टोटल आईएनआर में ऑटोमेटिकली यहाँ आ जाएगा, आपको एडिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे इसको छेड़ा-छाड़ी नहीं करना, आप इसको देखो छेड़ा-छाड़ी करोगे तो ये देखिए ये ऑटो कस्टमाइज होता जाएगा। या फिर आप क्या कर सकते हैं कि नीचे टोटल अमाउंट लिख सकते हैं। जैसे मान लो आपको आठ सौ रुपये का बाय करना है तो इतना बिटकॉइन आएगा इस प्राइस से। या फिर आप यहाँ पे देखिए लिखा है पच्चीस, पचास, पिचहत्तर, सौ, इसका मतलब क्या है, देखिए आपके पास जितना पैसा होगा पच्चीस पे लगाओगे तो हाफ हो जाएगा, आधा हो जाएगा, फिर उससे थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा, फिर पूरा ही यूज हो जाएगा सौ पे क्लिक करोगे तो। कुछ इस तरीके से वर्क करता है। सेल करना है गाइस तो सेल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे हाईएस्ट प्राइस अभी सेलेक्ट है, आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे, जो भी हाईएस्ट प्राइस होगा ये अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अब मान लीजिए कि आपके पास देखिए यहाँ पे जीरो बिटकॉइन लिखा हुआ है, अब जितना भी होता वो आपको दिखाई देता। अभी जैसे मैं ट्रॉन सेल करने वाला हूँ, आपको दिखाऊंगा मैं, वही आप जितना चाहे आईएनआर, जैसे मान लो कि मैं दो हज़ार का सेल करना चाहता हूँ तो दो हज़ार लिख दूंगा, मेरा इतना बिटकॉइन सेल होगा। ये एक बहुत अच्छी बात है गाइस, ठीक है। आपका टाइम बर्बाद नहीं होता ऐसे ऐसे बार बार ऐसे चेक करने में कि यार मैं इतना बेचूंगा तो मुझे कितना रुपया मिलेगा। ये मुझे सबसे अच्छी बात लगती है। उसके बाद सेल पे क्लिक करेंगे, उसके बाद इसको ऐसे कन्फर्म करेंगे, उसके बाद आपका सेल हो जाएगा। सिंपल है गाइस, आपकी बिड लग जाएगी। आप उस बिड को देख सकते हैं, मैं अभी बताने वाला हूँ ट्रॉन कॉइन में, क्योंकि अभी हमारे पास बिटकॉइन नहीं है। तो मैं क्या करता हूँ, बैक आ जाता हूँ। यहाँ पे जो बीटीसी लिखा है, तीर का निशान है, यहाँ क्लिक करूँगा, बैक आ जाऊँगा। चलिए यहाँ पे ट्रॉन अपना देख लेते हैं कहाँ है, ये रहा। तो यहाँ पे आप देखेंगे T R X, T R X के नीचे लिखा है, देखिए ऊपर जो लिखा होता है वो शॉर्ट फॉर्म होता है, उसके नीचे फुल उसका जो भी नाम होता है वो होता है, जैसे E T H, E T H का इथेरियम, ठीक है। तो टी आर एक्स पे मैं क्लिक करूँगा, वही मैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन मुझे मिल जाते हैं, बाय सेल पे क्लिक करूँगा, ठीक है। ध्यान से समझिएगा, बाय करना भी बहुत ईजी है, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले बताया था आपको सारी चीज़ें। मैं सेल पे क्लिक करूँगा, ठीक है। तो मेरा सेल पे क्लिक है, जो भी प्राइस है लाइव वो यहाँ दिखा रहा है। अब देखिए मेरे पास कितने हैं, दो सौ छियालीस, दो सौ छियालीस का पच्चीस परसेंट इकसठ हो गया, पचास परसेंट एक सौ तेईस हो गया, पचहत्तर परसेंट एक सौ चौरासी हो गया, हंड्रेड परसेंट कितना हो गया मेरा देख सकते हैं, पूरा कॉइन यूज हो गया। मेरे दो सौ छियालीस कॉइन का कितना रुपया बनता है वो भी आप देख सकते हैं। तो चलिए पूरा का पूरा जो मैं कॉइन है सिंपली उसको सेल कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने हंड्रेड परसेंट सेलेक्ट कर लिया, सेल पे क्लिक किया, इसको कंफर्म करना है, इस तरीके से स्लाइड करना है। यहाँ देखेंगे कि हमारा जो ऑर्डर है वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा ऑर्डर तो लग चुका है, बट हमें कैसे पता कि हमारा सेल हुआ है कि नहीं। यहाँ पे देखिए मैंने क्या था, जो लाइव प्राइस चल रहा था उसके हिसाब से लगाया था। मैं क्या करूँगा, यहाँ पे my order पे क्लिक करूँगा। आप यहाँ पे देखिए कि मेरा जो ऑर्डर है वो लग चुका है। मैं एनी टाइम चाहूँ तो इसको कैंसिल भी कर सकता हूँ, ठीक है। मेरा प्राइस जो देखेंगे आप वो लगा हुआ है दो रुपये इकतालीस पैसे पे लगा हुआ है। टोटल मेरा कितना अमाउंट लगा हुआ है वो आप कोइन में देख सकते हैं, ऊपर ही ऊपर कितना सेल हुआ है वो देख सकते हैं, जीरो। टोटल अमाउंट मेरा जो बनता है वो नीचे दिख रहा है। अब क्या होता है, किसी यूज़र को मान लीजिए कम चाहिए या फिर उसने उस प्राइस में लगाया था, उसको हज़ार कॉइन कहीं और से मिल जाते हैं, पाँच कॉइन उसके घट जाते हैं तो दूसरे से उसको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे दो सौ छियासठ मेरे कॉइन अभी तक एक भी नहीं बिका है। और अगर आप देखना चाहते हैं कि आपका ऑर्डर कौन से नंबर पे है तो आप क्या करेंगे, चार्ट के जस्ट पास में ऑर्डर लिखा है, यानी कि ऑर्डर से आप यहाँ क्लिक करेंगे तो आपका ऑर्डर देखिए यहाँ पे आपका ऑर्डर जो एक बत्ती सी जुड़ रही है ना लाल कलर की, ये वाली गाइस, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये आपका ऑर्डर है गाइस, ठीक है। और इससे भी कम में किसी ने लगा रखा है, सिर्फ एक, एक पॉइंट का फ़र्क है, समझ रहे हो गाइस, सिर्फ एक पॉइंट का फ़र्क है। तो आप इस चीज़ को देख सकते हैं। आपको यहाँ पे पेशेंस रखना पड़ेगा क्योंकि वो चीज़ आपको बहुत सीखनी पड़ेगी इसमें, आप जल्दीबाजी ना करें। अगर आप लाइव में बेचना चाहते हैं भाई, दो रुपये चालीस पैसे में बेचना चाहते हैं तो विद इन सेकंड के अंदर आप बेच सकते हैं कैंसिल करके, ठीक है। ये बहुत ईजी है। सो गाइस मुझे बनाना है वीडियो, तो मैं क्या करता हूँ कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, चलिए इसको सेल आउट कर देते हैं। मैं यहाँ पे वापस से my order पे क्लिक करता हूँ, कैंसिल पे क्लिक करता हूँ और उसके बाद मैं क्या करता हूँ कि जो ऑर्डर है उसको कैंसिल कर देता हूँ, या फिर आप चाहें तो इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं, मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो चलिए इसको मैं क्या करता हूँ कि मॉडिफाई कर देता हूँ। तो मैं इसको क्या करता हूँ कि दो रुपये चालीस पैसे कर देता हूँ और टोटल कॉइन जो सेल आउट है वो कर देता हूँ, सेल कर देता हूँ, स्वाइप कर देता हूँ, ठीक है। तो चलिए ये देखिए तुरंत गायब हो गया। हिस्ट्री पे क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पे देखेंगे कि ये तुरंत कंप्लीट हो गया, ठीक है, तुरंत कंप्लीट हो गया, क्योंकि हमारा जो ऑर्डर था गाइस वो सेम जो बंदे ने लगाया था, आप देखेंगे कि यहाँ पे जस्ट जो बिड का अमाउंट है वो भी जो बायर है उसने बढ़ा दिया है, ठीक है। आपको यहाँ पे जो बायर है ऊपर देखेंगे बाई प्राइस भी दिख जाता है और सेल प्राइस भी दिख जाता है, तो आप इस तरीके से उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, जैसे मैंने आपको जस्ट अभी बताया था कि जैसे अपना थोड़ा सा मैं बैक आता हूँ, यहाँ से बैक कर लेता हूँ वापस से टी आर एक्स पे। आप अपना जाके my order पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप अपनी हिस्ट्री देख सकते हैं। ओपन में आपका जो भी ट्रेड होगा गाइस वो दिखाई देगा, कंप्लीट हिस्ट्री या कैंसिल हिस्ट्री आपको हिस्ट्री में दिखाई देगी, ठीक है। अब आते हैं वापस से बैक आ जाते हैं पूरा। अब मान लेते हैं कि आपको यहाँ पे बिटकॉइन में ट्रेड करना है, बाय और sell bitcoin पे क्लिक करेंगे, सेम प्रोसेस रहेगा, सेम सारी चीज़ें रहेंगी गाइस, कोई नया नवादा सिस्टम नहीं है। बाय सेल यहाँ पे क्लिक करेंगे बीच में डब्बे पे, यहाँ पे गाइस अब एक चीज़ का ध्यान रखना, ये डॉलर में प्राइस है गाइस, तो यहाँ पे आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। जो आप यहाँ पे देख रहे हैं वो डॉलर है ना कि इंडियन रुपीज़। और यहाँ पे लिखा भी आ रहा है कि जो इस टाइम प्राइस है वो कितना है, चौदह लाख चौहत्तर हज़ार सात सौ पच्चीस रुपये, ठीक है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। और अगर आपको देखना है कि मार्केट में जो बायर्स हैं वो कितने में बाय करना चाहते हैं, तो यहाँ आपको करना क्या है कि ऑर्डर्स पे क्लिक करेंगे चार्ट के जस्ट पास में। आप देखिए यहाँ पे कि ये जो प्राइस लगा हुआ है बाइंग प्राइस, ये डॉलर में है गाइस, आप इस चीज़ का ध्यान रखिए, ठीक है। सेल करने वाला है उसने कितने डॉलर में लगा रखा है, बाई करने वाले कितना डॉलर में करना चाहते हैं, आप इस चीज़ का अच्छे से ध्यान रखें। एक एक पॉइंट अगर आपने गलती की है ना गाइस तो आपको बहुत हर्जाना भरना पड़ेगा। आप इस चीज़ का ध्यान रखें। सेम प्रोसेस रहेगा बाय सेल में। अगर आप सेम, ये तो था पहला था आईएनआर में, ये था डॉलर में, अब है बिटकॉइन में, बीटीसी पे क्लिक करें। अब आप सपोज that कि यहाँ पे जो रिप्पल है यानी कि एक्सआरपी है, इसको बाय सेल करना चाहते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे ऑर्डर्स में आपको दिख जाएगा कि कितने सतोशी पे कौन बंदा बाई करना चाहता है और कौन बंदा कितने सतोशी पे सेल कर रहा है, ठीक है। जैसे मान लेते हैं जीरो पॉइंट जीरो जीरो जो भी है बत्तीस छब्बीस मान के चलते हैं, कोई भी बंदा है वो बाई करना चाहता है बत्तीस छब्बीस पे, कोई भी बंदा है वो सत्तावन यानी कि बत्तीस सत्तावन पे सेल करना चाहता है। वॉल्यूम देख सकते हैं कितना वो चाहता है, वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखाई देती हैं। गाइस आप ये मत सोचना कि यहाँ पे इतने से ट्रांजेक्शन है, बहुत सारे हैं, बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन है, बट यहाँ पे गिने चुने ट्रांजेक्शन दिखाता है वॉल्यूम के हिसाब से कि किस बंदे का कितना क्या प्राइस है, उस हिसाब से यहाँ पे शो होता है, ठीक है। सेम आपको बाय सेल पे क्लिक करना है, यहाँ पे आपको बिटकॉइन में अमाउंट डालना है। अब आपको सेम यहाँ पे आप कितना कॉइन खरीदना चाहते हैं वो लिख देंगे, बिटकॉइन में आपका अमाउंट आ जाएगा, या फिर आप बिटकॉइन में नीचे यहाँ पे अमाउंट लिख देंगे कि भाई आप कितना बिटकॉइन का ख़रीदना चाहते हैं, तो वो भी लिखा आ जाएगा। सपोज that कि मैं इतने का ख़रीदना चाहता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितना रुपये बनता है, सारी चीज़ें हैं। और मैं कम कर लेता हूँ, ये देखिए चौदह सौ सत्तर रुपये का हो गया, मुझे इतना कॉइन मिलेगा। किस हिसाब से ख़रीदना चाहता हूँ मैं, इस हिसाब से आप इसको एडिट कर सकते हैं। बहुत ईजी है गाइस, कोई कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बहुत ईजी है। इस तरीके से आप बिटकॉइन में भी ट्रेड कर सकते हैं, यानी कि बिटकॉइन से अगर आपके पास बिटकॉइन है तो बिटकॉइन से आप किसी भी कॉइन को खरीद सकते हैं, ईजी है। डॉलर है आपके पास तो डॉलर से भी आप इस तरीके से खरीद सकते हैं। आईएनआर यानी कि इंडियन रुपीज़, तो इस तरीके से खरीद सकते हैं। इस वीडियो में मैंने पूरा प्रोसेस समझाया है, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा होगा। यार अच्छा लगा है तो लाइक ठोको, लाइक नहीं करते हो पता नहीं क्या करते हो, मुझे नहीं पता। कमेंट करो, नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करो। मैं बहुत सारे मल्टीपल वीडियो डालता रहता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को वीडियो अच्छे लगते हैं। मैं मिलता हूँ ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।